इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेनबाजी करनी होगी यहाँ गेनबाज बल्लेबाज के पास गए और कहा कि आज आपका भागया अच्छा है और बल्लेबाज का कोई मन नहीं है उनसे मूँ लगने का ओहो उठा के खेल दिया है खुबसूरत शॉट और यह सीधा बाउंडरी के पार चलिए देखते हैं कि अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी बहुत ही बढ़िया फील्डिंग ऐसी फील्डिंग से टीम का आत्मबल बढ़ता रहेगा दो रन का कॉल बहतरी फील्डिंग अपनी टीम के लिए जरूर कुछ रन बचाए मौझूदा रन रेट को देखते हुए बल्ले बास अपने रूप बदल रहे हैं खतरनाग गेन और सीधा बल्ले बास के शरीप लगी गेन बास ने डीप एक्स्ट्रा कवर पर भी एक फील्डर लगा है शॉट गेन बास के पुरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वाह क्या बात है यह एक ऐसे बल्ले बास है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे वाह क्या शॉप मारा है बल्ले बास ने बल्ले के बीच और बीच से दोनों ही बल्ले बास पूरी लेमे और बड़े स्कोर पर उनकी नजर कप्तान को विकेट की यहां सक्त जरूरत दर्शक यहां बाउंडरी की आस लगाए बैठे हैं बहुत साहित बहुत ही खराब रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई की है फास बोलर्स की इन्होंने और दूसरे शोर पे भी तेज गेंद बास को ही लाया जा रहा है यह बहुत ही कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी उटा के खेल दिया है शांदार बल्ले बाजी और यह छे रन फील्डिंग में परिवर्तन खूप शाट लगाया बल्ले बाज ने बल्ले बास की आखे तो चील की आखों की तरह हो चुकी है गेंद बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का हम एक रोमान चक खेल देख रहे हैं अच्छा लग रहे हैं कि दर्शक भी इसमें शामिल है खराब शॉर्ट सेलेक्शन वीपल समझ नहीं पाए गेंद को बहुत ही बड़ा सिक्स मानों कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं बल्लेबास यहां काफी आक्रमक मूड में लग रहे हैं ओ ये तो बुरा हुआ बल्लेबास के साथ ये गेंद सीधी जाके लगी है ने डीप पॉइंट पे फील्डर लगाया है कप्तान ने कप्तान ने अतिरिक सुरक्षा के लिए डीप पॉइंट लगाया है बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन एसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वाह क्या बात है हवा में उठा तिया है और यह छे रन कोई मौका नहीं था वहां फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी बल्ले बास तो ऐसे कॉंफरेंस में हैं कि बॉलर को बता रहे हैं कि अगली बॉल कहां मारेंगे चलिए देखते हैं कि अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी थाइसो रन पूरे करते हुए यहां ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है शादिर गेंदबाजी बोलर द्वारा गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाजी कर रहे हैं पूरी तरह मिस्क किया वहाँ यह बहुती कठिन फील्ड है गेंदबाजी करने के लिए गेंदबाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सठीक रखनी होगी पल्लेबाज ने इस गेंदबाज को पड़ा भी और जड़ा भी लगाया चक्का यहां गेंदबाज को नई रन नीती के साथ आना होगा कि कईए सेकड़ उन पर भारी न पड़ जाए बल्लेबाज ने गेंदबाजी को सधारन बना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहां छे रन बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेबाजों के बीच एक महत्रपून पारी बैटिंग टीम के लिए दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे छक्का मार देंगे डीप एक्स्ट्र कवर पे फील्डर मौजूद अलास्ट्रो टन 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 बल्ले के बीच ओ बीच पहतरीन बल्ले बाजी बल्ले बास द्वारा शॉर्ट्रो गेन बास के पुरे अकड को चकना चूर करती हुई छेरन हम एक रोमान चक खेल देख रहे हैं अच्छा लग रहे कि दर्शक भी इसमें शामिल है अच्छी तरीके से खेला आसानी से दो रन मिल सकते हैं बहुती बड़िया पिक अपन थ्रो बल्ले बाजो को एक एक्स्ट्रा रन रेने से रोक दिया फील्डर है कवर बर पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होने चाहिए यहाँ बहुत ही बड़िया फिल्डिंग का प्रदर्शन पूर्ट स्पिनर्स को बड़ी खुप्सूर्टी से खेलते हैं यह बल्ले बाज स्पिनर्स रेन प्रदर्शन झाल झाल स्विनर